Maharana Pratap का नाम भारतीय इतिहास के उन महान योद्धाओं में लिया जाता है, जिन्होंने अपने अदम्य साहस और अडिग संकल्प से मुगलों के सामने न झुकने की कसम खाई थी। उनकी वीरता, आत्मसम्मान और अपने राज्य की रक्षा के प्रति उनकी प्रतिबद्धता एक प्रेरणादायक गाथा है, जिसे हर भारतीय अपने दिल में संजोकर रखता है। ये हमें उनके जीवन के विभिन्न पहलुओं से अवगत कराती है, जिनसे हमें दृढ़ निश्चय और राष्ट्रप्रेम की प्रेरणा मिलती है। प्रारंभिक जीवन। Maharana Pratap का जन्म 9 मई 1540 को राजस्थान के कुंभलगढ़ में हुआ था। उनके पिता महाराणा उदय सिंह द्वितीय और माता रानी जयवंता बाई थी। बचपन से ही प्रताप में वीरता और साहस की अद्वितीय भावना थी। उन्होंने केवल 14 वर्ष की उम्र में घुड़सवारी और हथियार चलाने का प्रशिक्षण लेना शुरू कर दिया था। इसमें यह दिखाया गया है कि उन्होंने कैसे अपने प्रारंभिक जीवन में ही योद्धा बनने के गुण दिखाए, जो आगे चलकर एक महान योद्धा बनने में सहायक साबित हुए। चित्तौड़ से उदयपुर की यात्रा। Maharana Pratap की कहानी में एक महत्वपूर्ण मोड़ तब आया जब उनके पिता महाराणा उदय सिंह द्वितीय ने चित्तौड़गढ़ को छोड़कर उदयपुर को अपनी नई राजधानी बनाने का निर्णय लिया। मुगल सम्राट अकबर ने चित्तौड़ पर आक्रमण कर दिया था और उदय सिंह ने इस संकट का सामना युद्ध से बचने के लिए संधि करके करना चाहा, लेकिन Maharana Pratap इससे सहमत नहीं थे। उन्होंने अपने पिता के इस निर्णय के विपरीत जाकर चित्तौड़ को पुनः प्राप्त करने का संकल्प लिया। यह उनके अडिग संकल्प और वीरता का प्रतीक था, जो उन्हें भारतीय इतिहास में विशेष स्थान दिलाता है। का एक महत्वपूर्ण अध्याय 1576 में हल्दी घाटी के युद्ध के रूप में दर्ज है। ये युद्ध Maharana Pratap और मुगलों के बीच हुआ था, जिसमें मुगल सेना का नेतृत्व अकबर के सेनापति मान सिंह प्रथम ने किया था। इस संघर्ष को भारतीय इतिहास में एक निर्णायक युद्ध माना जाता है। Maharana Pratap की सेना के पास केवल बीस हजार सैनिक थे, जबकि मुगल सेना में लगभग अस्सी हजार सैनिक थे। इस युद्ध ने Maharana Pratap की रणनीतिक कुशलता और युद्धकला को उजागर किया, जिसमें उन्होंने मुगलों की विशाल सेना का मुकाबला किया। हल्दी घाटी के युद्ध में ने अपने प्रिय घोड़े चेतक के साथ अविश्वसनीय साहस का प्रदर्शन किया। चेतक ने अपने स्वामी की रक्षा के लिए अपनी जान तक न्योछावर कर दी। Maharana Pratap की वीरता और चेतक की वफादारी की यह कहानी आज भी प्रेरणादायक है। ये युद्ध निर्णायक नहीं था, लेकिन इसने Maharana Pratap को अमर कर दिया और उनकी वीरता की गाथा भारतीय लोककथाओं में हमेशा के लिए बस गई। Maharana Pratap की विरासत। Maharana Pratap की कहानी उनके जीवन के संघर्ष और दृढ़ संकल्प की कहानी है। उन्होंने अपने जीवन में कभी हार नहीं मानी और हमेशा अपने आदर्शों पर अडिग रहे।
उन्होंने न केवल एक योद्धा के रूप में बल्कि एक सच्चे राष्ट्रभक्त के रूप में भी अपनी पहचान बनाई। उनकी कहानी हमें ये सिखाती है कि चाहे कितनी भी कठिनाइयाँ आ जाएं, हमें अपने लक्ष्यों के प्रति दृढ़ रहना चाहिए। मैं उनकी कथा को सुनकर हर व्यक्ति प्रेरित हो जाता है और यह सोचने पर मजबूर हो जाता है कि कठिनाइयों में भी किस प्रकार से अपने आदर्शों पर टिके रहना चाहिए। Maharana Pratap का जीवन एक प्रेरणादायक गाथा है, जो हमें साहस, निष्ठा और आत्मसम्मान की सीख देता है। उनकी कहानी हर भारतीय के लिए गर्व का विषय है और हमें ये याद दिलाती है कि सच्चा बलिदान और निष्ठा कभी व्यर्थ नहीं जाती। मैं उनकी वीरता और संकल्प की गाथा को बार बार सुनाया जाता है, जिससे हमें ये प्रेरणा मिलती है कि जीवन में कितनी भी कठिनाइयाँ क्यों न आएं, हमें अपने लक्ष्यों के प्रति दृढ़ रहना चाहिए। Maharana Pratap की वीरता और संकल्प ने उन्हें इतिहास के पन्नों में अमर कर दिया। उनकी कहानी आज भी उन तमाम लोगों को प्रेरणा देती है जो अपने जीवन में संघर्ष और कठिनाइयों का सामना कर रहे हैं। ये हमें ये सिखाती है कि सच्चे योद्धा वे होते हैं जो अपने आदर्शों के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। Maharana Pratap की इस अमर कथा से हमें यही सीख मिलती है कि संघर्ष ही जीवन का सार है और इसे जीने के लिए साहस और निष्ठा अनिवार्य है।